प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कभी अपने गुरु से गुजरात की सत्ता ग्रहण की थी और मुख्यमंत्री बने थे। मोदी के ये गुरु थे Keshubhai Patel, गुजरात की राजनीति का एक जाना पहचाना नाम, जिन्हें मरणोपरांत दो हज़ार इक्कीस में पद्म भूषण से सम्मानित किया गया। यही वो शख्सियत है जिसने गुजरात से congress का पत्ता ऐसा साफ किया कि उसके बाद congress गुजरात में कभी उठ ही नहीं पाई। आइए जानते हैं Keshubhai Patel के बारे में। चौबीस जुलाई उन्नीस सौ अट्ठाईस को जूनागढ़ के विस्वादर तालुके में उनका जन्म हुआ। उन्नीस सौ पैंतालीस में वो आर एस एस से जुड़कर उसके प्रचारक बन गए। साठ के दशक में जनसंघ के साथ Keshubhai Patel ने अपनी राजनीतिक पारी की शुरुआत की। वे जनसंघ के संस्थापक सदस्यों में से एक थे। एक दौर था जब केशुभाई और शंकर सिंह वाघेला मिलकर संघ और जनसंघ के संगठन को मजबूत बनाने के लिए गांव-गांव भटका करते थे। Keshubhai Patel और शंकर सिंह वाघेला के इस एक दौर का जिक्र हमने क्यों किया, इसके बारे में हम आपको जल्द ही बताएंगे। उन्नीस सौ सतहत्तर में Keshubhai Patel ने राजकोट से लोकसभा का चुनाव लड़ा और जीता। बाद में उन्होंने लोकसभा से इस्तीफा दे दिया और गुजरात के तत्कालीन मुख्यमंत्री बाबूभाई पटेल की जनता मोर्चा सरकार में उन्नीस सौ अठहत्तर से उन्नीस सौ अस्सी तक कृषि मंत्री रहे। उन्नीस सौ अस्सी में बीजेपी के गठन में भी Keshubhai Patel साथ रहे और पार्टी के वरिष्ठ आयोजक बने और विधानसभा चुनाव जीतकर गुजरात बीजेपी में पैर मजबूत करते रहे। उन्नीस सौ पचानवे के चुनाव में Keshubhai Patel के नेतृत्व में एक सौ बयासी में से एक सौ इक्कीस सीटें जीतकर बीजेपी ने ऐसा कमल खिलाया कि गुजरात में उनका कांटा साफ हो गया। congress को महज पैंतालीस सीटें ही मिली। चौदह मार्च उन्नीस सौ पचानवे को Keshubhai Patel ने गुजरात के दसवें मुख्यमंत्री का कार्यभार संभाला। Keshubhai Patel ने अपने मंत्रिमंडल में ऐसे किसी भी विधायक को जगह नहीं दी जो शंकर सिंह वाघेला का करीबी माना जाता हो। हम आपसे थोड़ी देर पहले चर्चा कर ही रहे थे कि एक दौर की जब केशुभाई और वाघेला एक साथ प्रचार किया करते थे। ये दौर दूसरा था जिसमें एक ही पार्टी में रहते हुए भी उन दोनों के बीच दूरियां आ गई थी। बस शंकर सिंह वाघेला ने सैंतालीस विधायकों के साथ बगावत कर दी और Keshubhai Patel की पहली पारी महज सात महीने में ही सिमट गई। बीजेपी के शीर्ष नेतृत्व ने बीच का रास्ता निकालते हुए Keshubhai Patel को विदा किया और सुरेश मेहता गुजरात के अगले मुख्यमंत्री बने। इसके बाद शंकर सिंह वाघेला ने अपनी पार्टी बनाई और मुख्यमंत्री भी बने, लेकिन साल भर भी नहीं टिक सके। उन्नीस सौ अट्ठानवे में फिर विधानसभा चुनाव हुए। Keshubhai Patel के नेतृत्व में बीजेपी ने गुजरात की एक सौ बयासी सीटों में से एक सौ सत्रह का आंकड़ा छुआ, लेकिन congress को केवल साठ सीटों पर ही संतोष करना पड़ा। चार मार्च उन्नीस सौ अट्ठानवे को Keshubhai Patel दूसरी बार गुजरात के मुख्यमंत्री बने। इस बीच में आपको एक और डेवलपमेंट बताते चले कि केशुभाई के पहले कार्यकाल के दौरान ही नरेंद्र मोदी BJP के केंद्रीय संगठन में आ चुके थे। कहते हैं कि Keshubhai Patel ने जब दूसरी बार मुख्यमंत्री पद की शपथ ली तो सबसे पहले बीजेपी के केंद्रीय नेतृत्व से कहलवाकर नरेंद्र मोदी को गुजरात से दिल्ली भिजवा दिया, क्योंकि वो नहीं चाहते थे कि मोदी गुजरात में नेताओं या लोगों से मेल मिलाप करें। लेकिन विडंबना देखिए कि Keshubhai Patel के सामने फिर से संकट खड़ा हो गया जब दो उपचुनाव में बीजेपी को हार मिली और Congress ने जीत दर्ज की। फिर छब्बीस जनवरी दो हज़ार एक को हुए भुज भूकंप की स्थिति न संभाल पाने की वजह से बीजेपी के केंद्रीय नेतृत्व ने ही दिल्ली से मोदी को गुजरात भेजा। Keshubhai Patel को मुख्यमंत्री पद से इस्तीफा देना पड़ा और नरेंद्र मोदी ने सात अक्टूबर दो हज़ार एक को गुजरात के मुख्यमंत्री का पदभार संभाला। केशुभाई और मोदी में चाहे उतार चढ़ाव वाला रिश्ता रहा हो, लेकिन मोदी ने कई बार मंचों से Keshubhai Patel को अपना राजनीतिक गुरु बताया है। आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए सब्सक्राइब करें aaj tak.
इस समय पूरी दुनिया में लोग कंफ्यूज्ड हैं। वो समझ नहीं पा रहे हैं क्या सही है, क्या गलत है, क्या सच है, क्या झूठ है। और ये स्पष्टता हम आपको अपने इस नए शो में देंगे। सब कुछ ब्लैक एंड व्हाइट में बताएंगे। इस शो में मेरे बालों के अलावा कुछ ग्रे नहीं होगा। हर खबर ब्लैक एंड व्हाइट की तरह बिल्कुल स्पष्ट होगी।